बॉलीवुड की वो खूबसूरत हीरोइन जो अपने प्यार को पाने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने को हो गई थी। तैयार? तो कौन थी ये एक्ट्रेस और किस हीरो ने उनके दिल और दिमाग पर कर लिया था काबू? आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। और वो है raveena tandon, जो अपने समय में बॉलीवुड की बेइंतहान खूबसूरत एक्ट्रेस में से एक हुआ करती थी। raveena tandon का जन्म मुंबई में हुआ था और उनके पिता फिल्म जगत से जुड़े हुए थे, इसलिए उन्हें फिल्मों का बचपन से ही काफी शौक था। शुरुआती दिनों में raveena tandon बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया करती थी। फिर उन्होंने मॉडलिंग करने का सोचा और फिर यहां से इनके बॉलीवुड का दरवाजा खुल गया। साल एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे में पत्थर के फूड नाम की फिल्म से इन्होंने अपने बॉलीवुड में डेब्यू किया। दिलवाले फिल्म के जरिए raveena tandon दर्शकों के बीच काफी ज्यादा लोकप्रिय होने लगी। raveena tandon अब अपने कैरियर के बिल्कुल शिखर पर पहुंच चुकी थी, लेकिन तभी इनके जीवन में कुछ ऐसा होता है जो उनकी जिंदगी बदल देता है। साल एक हज़ार नौ सौ चौरानवे में इन्होंने अक्षय कुमार के साथ एक फिल्म साइन करी थी जिसका नाम था मोहरा। कहते हैं कि इस फिल्म के दौरान raveena tandon और अक्षय कुमार एक दूसरे के काफी करीब आ चुके थे। raveena tandon akshay kumar को लेकर बहुत ही ज्यादा सीरियस हो चुकी थी और वो हर हालत में उनसे शादी करना चाहती थी। उन दिनों raveena tandon akshay kumar के लिए अपना सब कुछ दांव पर रखने के लिए तैयार थी। अक्षय कुमार के साथ अपने शादी के सपने को हकीकत में बदलने के लिए Raveena ने अक्षय की हर एक शर्त को स्वीकार किया, जिसमें एक शर्त यह भी थी कि Raveena शादी के बाद फिल्मों में काम नहीं करेंगी। बात इतनी ज्यादा आगे बढ़ गई थी कि इन दोनों ने सगाई तक कर ली थी और इसका खुलासा raveena tandon ने एक इंटरव्यू के दौरान किया था। इन दोनों ने एक मंदिर में पुजारी के सामने सगाई कर ली थी, जहां इन दोनों का परिवार मौजूद था। raveena tandon ने तो अपनी साइन करी हुई फिल्मों का साइनिंग अमाउंट तक लौटा दिया था। इन्होंने दिल तो पागल है, कुछ कुछ होता है जैसी फिल्मों को करने से मना कर दिया था, लेकिन तभी मीडिया में अक्षय कुमार को लेकर कई अलग-अलग खबरें आने लगीं। अक्षय कुमार का नाम अन्य हीरोइनों के साथ जोड़ा जाने लगा, लेकिन Raveena ने इन सभी बातों को इग्नोर किया। लेकिन जब Raveena अक्षय के साथ खिलाड़ियों का खिलाड़ी मूवी में काम कर रही थी, तब रेखा भी उस मूवी का हिस्सा थी। इस दौरान अक्षय और रेखा के बीच में नजदीकियां काफी बढ़ गई। एक बार तो अक्षय कुमार और रेखा को Raveena ने आपत्तिजनक हालत में रंगे हाथों पकड़ा था। इसके अलावा उन दिनों अक्षय और शिल्पा शेट्टी के रिश्ते की खबरें भी मीडिया में काफी चर्चित थीं। Raveena इन सभी चीजों को सहन नहीं कर पा रही थी और उन्होंने अक्षय कुमार से दूरी बनाना ही बेहतर समझा और उन्होंने अपनी हो चुकी सगाई को भी तोड़ दिया और हमेशा के लिए अक्षय कुमार से दूर हो गई। लेकिन उनके इस डिसीजन के बाद उनकी पर्सनल जिंदगी और प्रोफेशनल जिंदगी में काफी बदलाव आए।